नमस्कार आदाब। आपका मेरी अपनी मैफिल में एक बार फिर स्टकबाल है स्वागत। जियां वही मैफिल जिसमें मैं आजकल आपको सादत असन मंटो के साने सुना रहा हूं। आज मैं आपको फिर एक अफसाना उनका सुना रहा हूं। जो हलका फुलका मिया भीवी की नोग्जोंक वाला अफसाना है। जो अफसाना है हर बार एक ही अंदाज में जैनि मुकालमवी अंदाज में डाइलोग में लिखा गया है। आज जो मैं अफसाना सुना रहा हूं। उसका अफसाना है। उसका उन्वान है। सिग्रेट और फॉंटेन पेंग। मैंने पारकर 51 का कलम कहां गया। जाने मेरी बला। मैंने सुबह देखा था तुम उससे किसी को खत लिख रही थी। अब इंकार कर रही हो। मैंने खत लिखा था। हाँ मगर मुझे आप क्या मालूंगे कहां गारत हो गया। यहां तो आए दिन कोई ना कोई चीज गारत होती रहती है। मेंटल पीस पर आज से दसरोज हुए है। मैंने अपनी घड़ी रखी। सिर्फ इसलिए कि मेरी कलाई को चंद पुंसिया निकलाई थी। दुपसर दिन देखा वो गायब थी। क्या मैंने चुदा ली। मैंने यह कब कहा। सवाल तो यह है कि वो गई कहा। तुम अच्छी तरह जानती हो कि मैंने यह घड़ी वहीं रखी थी। उसके साथ ही दस रूपे आठाने थे। यह तो वहीं रहे। लेकिन घड़ी जिसकी टीमत 275 रूपे थी। वो गायब हो गई। तुम पर मैंने चुदी का इलजाब कब लगाया। एक घड़ी आपकी पहले भी गुम हो गई थी। मैं तो सबचती हूँ कि आपने खुद उन्हें बेश खाया होगा। बेगाम तुम ऐसी बेहूदा बाते ना किया करो। मुझे वो दोनों घड़ीया बहुत अजीज थी। इसके इलावा उनको बेचने का सवाल ही कहां परदा होता है। तुम जानती हो कि मेरी आमजनी अल्ला के फदल से काफी है। बैंक में इस वक्त मेरे दसजार से कुछ उपर रुपे जमाए। घड़ीयां बेचने की जरूरत मुझे कैसे पेश आसकती थी। अरे किसी दोस्त को दे दी होगी। क्यों। कि मुझे उनकी जरूरत नहीं की। मैं तो घड़ी के बगएर रही नहीं सकता। अब ऐसा मैसूस होता है कि मैं ऐसा चकड़ा हूँ। जिसमें कोई पईया नहीं। वाक्त का कुछ पता नहीं चलता। घर में क्लॉक है अगर वो तुम्हारी तरह नाजक मजाच है। जरा मौसब बंदे जनाब बंद हो जाते हैं। फिर जब मौसब उसके मजाच के बवाफिक हो तो चलना फिर चुरू कर देते हैं। यानि मैं क्लॉक हूँ। अरे मैंने सिर्फ तश्वी के तौर पर कहा था। क्लॉक तो बहुत काम की चीज है। और मैं किसी काम की चीज नहीं। शरम नहीं आती आपको इसी बाते करते। मैंने तो सिर्फ मजाच के तौर पर यह कह दिया था। तुम खामखा नाराज हो गई हो। मैं आज तक भी आपसे खामखा नाराज ना हुई हूँ। आप खुद ऐसे मौके देते हैं कि मुझे नाराज होना पड़ता है। तो चलो, अब सुला हो जाए। सुला हो जाए। सुला हो जाए। इन पंद्रा बर्सों में आपसे मैं पंद्रा हजार बर्तबा सुला सफाई करकर चुकी हूँ। अगर नतीजा क्या निकला। वही धाक के तीन पात है। धाक के तीन पातों को छोड़ दो। तु मुझे मेरा पारकर कलम लाके दो। मुझे चंद्ध बड़े जरूरी खत लिखना है। मुझे क्या पता के वह कहां गया। ले गया होगा कोई उठा कर। अपने हर चीज़ का ध्यान तो नहीं रह सकती। तो प्रिम किस मर्स की दवाओ। मैं नहीं जानती। लेकि इतना जरूर जानकी हूँ। कि आप मेरी जिन्दगी का सबसे बड़ा रोग है। तो यह रोग दूर करो। हर रोग का कोई ना कोई इलाज मौचूद होता है। खुदा ही दूर करेगा यह रोग। यह किसी डॉक्टर या हकीम से दूर होने वाला नहीं। अगर तुम्हारी यही खाईश है कि मैं मर जाओं तो मैं उसके लिए तयार हूँ। मेरे पास इतिफाक से एक कातिल जहर मौजूद है। मैं तुम्हारे सामने खाकर मर जाता हूँ। अरे मर जाईए। उसके लिए तो मैं तयार हूँ। ताके रोज रोज की बखबख और जखचा खतब हो जाए आप तो चाहते हैं कि अपने फराई से छुटकारा मिले बीवी बच्चे जाएं भाड़ में आप आराम से कबर में सोते रहें लेकिन मैं आप से कहे जेती हूँ कि वहां का अजाब यहां के अजाब से हजार गुना ज है यह सब जूट है मैं जब कोई फैसला करता हूं तो उस पर काइम रहता हूं अभी पछले दिनों मैंने यह फैसला किया था कि मैं सिकरेट नहीं भी हूँँ और चिनान्चे अब तक उस पर काइम हूँ अरी पाखाने में सिगरेट टुकोड़े जाएं से आते हैं मुझे क मगर सवाल पैदा होता है क्या कि पाखाना भी कोई ऐसी माकूल जगा है जहां सिग्रेट पिया जाए चोरी छुपे जो पीना हुआ पाखाने के लावा और मौजूँ मुनासिब जगा क्या हो सकती है आप मेरे साथ फ्रॉड नहीं कर सकते मैं आपकी रग रग पैचानती हूँ यह तुमने मुझसे आज ची कहा कि मैं पाखाने में चुप चुप कर सिग्रेट पीता हूँ मैंने इसलिए इसका जिकर आपसे नहीं किया था कि आप चुके तंबाखू के आदी हो चुके है इसलिए सिग्रेट नोशी आप तर्क नहीं कर सकते लेकिन ये बहरहाल बहतर है कि आप दो एक सिग्रेट दिन में पी रहते हैं जहां आप पचास के करीब फुका करते थे मैंने धाई बरस में एक भी सिग्रेट नहीं पिया भंगी पीता होगा भंगी गुल-फ्लाइक और क्रिवान ए नहीं पी सकता है है रत है किस बात की नहीं है हुझे बना रहे हैं मैं सोच रहाहं हूँ कि ये सिग्रेट वहां कौन पीता है आपके सिवा और कौन पी सकता है मुझे तो उसके धुमे से खांसी की शिकायत हो जाती है मुझे तो उसे सक्ट अफरत है मालू नहीं आप लोग किस तरह इस वाहियाच चीज का दुओं आपने अंदर कीशते है खेर इसको छोड़ो मेरा पार्टर अकल भुजे दो मेरे पास नहीं है तुम्हारे पास नहीं है तो क्या मेरे पास है आज सुबा तो खुदा मालूम किसे खात लिख रही थी तुम्हारी यंग्लियों मेरा यही खलम था लेकिन मुझे क्या मालूम कहा गया मैंने आपकी मेश पर रख दिया होगा और आपने उठा कर किसी दोस्त को दे दिया होगा अब हमेशा ही ऐसा करते हैं देखो बेगम खुदा की कस्म खाकर कहता हूँ यह कलम मैंने किसी दोस्त को नहीं दिया हो सकता है तुमने अपनी किसी सहली को दे दिया हो और मैं क्यूं इतनी किमती चीस सहली को देने लगी वो तो आप है कि हजारों अपने दोस्तों में लुटाते रहते है अब सवाल ये है कि वो कलम है कहा मुझे चंद जरूरी खत लिखने है जाओ जाओ मेरी जहान ज़रा थोड़ी सी तकलीफ करो मुम्किन है ढूनने से मिल जाए नहीं मिलेगा आप फुजूर मुझे तकलीफ देना चाहते है तो ऐसा करो दवात और पेन होल्डर ले आओ दवात तो सुबह आपकी बच्ची ने तोड़ दी पेन होल्डर आपके भांजे के बेटे में इतने पेन होल्डर थे कहा गए मुझे क्या मालूम आप ही इस्तेमाल करते है मैंने तो आज तक पेन होल्डर कभी इस्तेमाल नहीं किया कभी कभी तुम किया करती हो जबके मेरा फाउंटन पर दस्तिया अबना हो आपकी बच्चीया आफ़त की पुतलिया है वही तोड़ फोड़ के बाहर फेक देती होंगी अरे तुम ध्यान क्यों नहीं रखती ही किस किस चीज़ का ध्यान रखो मुझे घर के कामकाज चीज़ से फुरसक नहीं मिलती इसी लिए तो मेरी दो घड़िया कायब है कि तुम घर के कामकाज से फुरसक नहीं मिलती मैंने जब देखा तुम पलंग पर लेटी हो खुदा मालूम तुम घर का काम काज वही लेटी लेटी करती हो घर का सारा काम तो आप करते हैं मैं इसका दावा नहीं करता है बहराल जो कुछ मैं कर सकता हूँ करता रहता हूँ क्या करते हैं आप हफ़ते में एक दो दफ़ा मार्केट जाता हूँ मुर्ख और मच्छी खरीद कर लाता हूँ अंडे भी कोईले की परमिट हासिल करता हूँ घी का बंदो बस करता हूँ अब मैं और क्या कर सकता हूँ मस्लूफ आदमी हूँ दफ्तर जाना होता है वहाँ ना जाऊँ तो महीना खता मुले के बाद 700 रुपे कैसे आ सकते हैं उन 700 रुपे में से आप मुझे कितना देते हैं पूरे 700 ठीक है लेकिन आप अपना गुजारा किस तरह करते हैं अल्लौ बेटर जानता है रिश्वत लेते हैं और क्या वरना सारी तन्ख़ा मुझे देने के बाद आप 555 के सिगरेट नहीं पी सकते मैंने सिगरेट पीने तर्ग कर दी हैं आप जूट क्यूं वोलते हैं अरी मैं इस बहस में नहीं पढ़ता चाहता तुम मेरा पारकर कलम ज़रा ढूद निकालो मैं आप से कही चुकी हूँ के मेरे पास नहीं है तो और किस के पास है मुझे क्या मालू मैंने सुबा खत लिखा और मेंटल पीस पर रख दिया वहां तो उसका नाम और निशान ने आपने किसी दोस्त को बख्ष दिया होगा ग्यारा बचे आपके चल साथ आयते मेरे दोस्त कहा थे मैं सिर्फ मुलाकात करने आये थे मैं तो उनका नाम भी नहीं जाता मेरा नाम भी आप भूल गयोंगे बताईए च्या है तुम्हारा नाम लिकिन बताने की ज़रूरत ही क्या है तुम तुम हो पस इन पंदरा बर्षों में आपको मेरा नाम भी याद नहीं रहा है मेरी समझ में नहीं आता आप किस किस्म के इंसान है किस्में पूछोगी तो हैराड हो जाओगी एक करोर से जाद होंगी अब जाओ मेरा कलब जुदू मैं नहीं जानती कहा है यह कमीज तुमने नहीं सिर्वाई है अँगरेबान बहुत गुपसूरत है अज़े यह इसमें तो मेरा कलब अटका हुआ है सच मैंने यहां अरस लिया होगा माफ कीजिएगा ठेड़ो ठेड़ो मैं खुद निकाल तुम मुमकीन है तुम कमीज पाढ डालो यह क्या कि रहे यह क्या अरे यह तो पांस्सो पच्पन सिगरेटों का डबबा है कहां से आ गया यह थी आज की कहानी से फ्रॉंटन पेन जगरेट और फॉड़ेट पेन